हैं। दो हज़ार सात वर्जन मेरे पास है, आपके पास जो भी वर्जन होगा काम करने का तरीका लगभग सेम ही होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ ब्लैंक database पे क्लिक कीजिए, then create पे क्लिक कीजिए और यहाँ इस तरह से व्यू आ जाएगा। आपके पास दो व्यू दिखेंगे, एक डिजाइन व्यू, एक डेटा शीट व्यू। आपको जाना है डिजाइन व्यू में, ठीक है। मैं यहाँ पे <clears throat> formula लिख देता हूँ इस टेबल का नाम, ठीक है। यहाँ लिखा मैंने फॉर्मूला और यहाँ पर ये आईडी आ रही है, ये प्राइमरी की होती है। पिछले बहुत सारे वीडियोस में मैं ये बात बता चुका हूँ। आइए यहाँ पे लिख लेते हैं नंबर। पे डेटा टाइप आपको नंबर चूज करना है, यहाँ से चूज कर लीजिए नंबर। अब यहाँ पे व्यू पे क्लिक कीजिए और इसको येस कर दीजिए। यहाँ से यहाँ पे कोई नंबर हम लिखते हैं, जैसे सपोज कीजिए यहाँ लिख दिया हमने ट्वेल्व, ठीक है। यहाँ लिख दिया थ्री, यहाँ लिख दिया सिक्स, यहाँ लिख दिया सेवन, एट, सेवन, सेवन करता हूं। तो ये यहाँ पे कुछ नंबर हम लेके आ चुके हैं। अब हमें क्या करना है, सिंपली इसको सेव करना है। तो यहाँ से जाएंगे, इसको सेव करेंगे तो ये सेव हो गया हमारा जो डेटा शीट व्यू वाला टेबल है वो सेव हो गया। अब हमें क्रिएट पे जाना है, क्वेरी डिजाइन पे जाना है और यहाँ से जैसे ही क्वेरी डिजाइन पे आएंगे इसको ऐड करवा दीजिए। तो इसको ऐड करवा दिया हमने। यहाँ पर आईडी को इंसर्ट करवा लीजिए। फिलहाल हम आईडी, हमें आईडी की जरूरत ही नहीं तो हम आईडी को हटा देते हैं यहाँ से। इसको हमें सिर्फ नंबर इंसर्ट करवाना है, ठीक है। और नंबर इंसर्ट करवाने के बाद यहाँ पर आपको टोटल का सिग्मा वाला साइन दिखेगा, इस पर आप कर दीजिए क्लिक। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ ग्रुप बाय नाम का एक टोटल में एक निकल करके आएगा और यहाँ पर आपको करना है ड्रॉप डाउन वाले मेन्यू पे क्लिक। तो देखिए यहाँ बहुत सारे फॉर्मूलाज आपको दिख जाएंगे, प्री मेडेड फॉर्मूला। तो सबसे पहले हम लगा लेते हैं काउंट का फॉर्मूला। तो ये काउंट का फॉर्मूला यहाँ पे है, इस पे हम क्लिक करते हैं तो ये काउंट का फॉर्मूला आ गया हमारा, ठीक है। अब हम रन पे क्लिक करेंगे, सीधा क्लिक। तो यहाँ रन पे क्लिक किया तो यहाँ नाइन आ रहा है। आइए देखते हैं अपने डेटा शीट व्यू वाले टेबल को। तो यहाँ देख सकते हैं वन टू थ्री, तो यहाँ नाइन ऑलरेडी हमें दिखाई पड़ रहा है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे कोई नंबर, ठीक है। एक नंबर हमने इंक्रीज करा, फिर दूसरा नंबर यहाँ पे इंक्रीज करा, ठीक है। ये दो नंबर हमने इंक्रीज कर दिए। पहले नाइन आ रहा था, नाइन था तो नाइन आ रहा था। अभी हम इसको सेव करते हैं, सेव कर दिया, ठीक है। अब हम इसको क्लोज करते हैं, ठीक है। क्लोज किया हमने। अब हम फिर दोबारा से इसी database को ओपन करेंगे। एक सौ छब्बीस हमारा database था, इसको ओपन करा हमने, डबल क्लिक किया हमने, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमें दिखाई पड़ रहा है, ठीक है। अब हम इसमें देखिए ये बारह नंबर हमारे पास हो चुके हैं। अब अगर हमें क्वेरी बनानी हो तो कैसे क्वेरी बनाएंगे, क्रिएट पे जाएंगे जैसे हमने क्वेरी पहले बनाई थी और यहाँ ऐड करवाएंगे इसको, ठीक है।
क्वेरी को भी हमें सेव करना होगा, हमने पहली बार में क्वेरी को सेव नहीं किया था। अब यहाँ पे क्लिक कीजिए टोटल पे और यहाँ से आ जाइए काउंट पर, ठीक है। अब काउंट पे जैसे ही आएंगे यहाँ रन पे क्लिक कर दीजिए, तो यहाँ देखिए इलेवन आ रहा है। आइए देखते हैं इलेवन है या नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हैं इलेवन, ये तो ऑटो नंबर हमने यहाँ पे इंसर्ट कर रखा है डेटा टाइप, तो ये इलेवन बता रहा है, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं एक नंबर और ले लेता हूँ, फिर यहाँ पर एक नंबर और लेता हूँ और फिर यहाँ पे, यानी तीन नंबर्स हम यहाँ पे एक्स्ट्रा करने वाले हैं, तो ये तीन नंबर्स एक्स्ट्रा हमने कर दिए। क्या अभी ये सही बताएगा आंसर? और ये क्वेरी पे चलते हैं तो यहाँ अभी भी इलेवन ही बता रहा है। हमें करना क्या होगा, हमें इस क्वेरी को सेव करना होगा। जो ये क्वेरी हमने बनाई इसको सेव करते हैं यहाँ से, ठीक है। तो ये सेव कर रहा हमने, तो ये हमने क्वेरी वन के नाम से इसे सेव कर दिया। अब हमें इसको यहाँ से कट करना है, ठीक है। कट कर दिया हमने। अब हम इसको जब दोबारा से ओपन करेंगे तो अब देखिएगा क्या होगा। ये ओपन करा हमने, ये फॉर्मूला हमारी क्वेरी थी, तो अब देखिए यहाँ चौदह आ रहा है, आप देख सकते हैं ये फोर्टीन आ रहा है। यहाँ पे यहाँ पे कितने हमारे पास डेटा है, नंबर कितने हैं, वन टू, यहाँ पे देखिए फोर्टीन नंबर है। यहाँ पे चूंकि हमने ऑटो नंबर इंसर्ट कराया हुआ है तो यहाँ पे फोर्टीन नंबर यहाँ पे शो हो रहा है, तो ये कुल मिलाकर फोर्टीन है। अगर मैं यहाँ पे फिफ्टीन दे देता हूँ, ठीक है, नीचे कोई और भी नंबर दे देता हूँ, फिर कोई और दे देता हूँ, जैसे जितना हम इंक्रीज करते जाएंगे ये बताता जाएगा। देखिए ये हमने दिया, ये हमने दिया, ये संख्या गिन करके इसकी बताएगा, ठीक है। तो ये देखिए नंबर की संख्या ये गिनेगा, ठीक है। चलिए आइए देखते हैं। अब हमें कुछ नहीं करना, अब हमें इसी में रहना है, ये जो क्वेरी है इसी में हमें रहना है, ठीक है। और इसको सेव करना है भर, ठीक है। इसको भी सेव करना है, इसको भी सेव करना है, दोनों को सेव कर देना है, ठीक है। सेव कर दिया हमने। अब इसको कट करते हैं। अब हम इसको दोबारा से ओपन करते हैं यहां से, तो ये देखिए, और ये हमारी क्वेरी है। कुछ देर पहले यहाँ फोर्टीन था, अब यहाँ पे नाइनटीन आ रहा है। तो हमारा हमारी जो क्वेरी है वो बहुत सही से काम कर रही है। उम्मीद करता हूं कि ये बात आपको समझ में आ रही होगी। चलिए यहां पर जो हम नंबर इंसर्ट करा रहे थे, क्या यहां पर कोई कैरेक्टर भी इंसर्ट करा सकते हैं? जैसे मैंने यहां लिख दिया एस, तो क्या इसको भी ये काउंट करके देगा? देखिए यहां पे क्या कह रहा है ये, यहां पे हमने डेटा टाइप लिया है, वो कौन सा डेटा टाइप है, वो नंबर डेटा टाइप है, ठीक है। अगर हम इसको टेक्स्ट में कन्वर्ट कर देते हैं तो क्या होगा, जैसे ही हमने टेक्स्ट में कन्वर्ट करा तो इसकी अलाइनमेंट हो गई लेफ्ट साइड, ठीक है। अब आइए देखते हैं कि ये क्वेरी जो हमने बनाई उसमें ये काम कर रहा है या नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ अभी भी नाइनटीन है, ठीक है। आइए इसको क्लोज करते हैं, सेव कर लिया हमने, इसको क्लोज कर दिया हमने, और अब फिर इसको दोबारा से ओपन करता हूं। तो ये देखिए ओपन करा हमने, अब इस पे क्लिक करता हूं और ये हमारी क्वेरी है, तो क्वेरी पे क्लिक करता हूं तो यहाँ देखिए ट्वेंटी आ रहा है। यानी काउंट फॉर्मूला जो कि एक्सेस में यूज होता है वो कैरेक्टर्स को भी काउंट करेगा।